Welcome back to my channel और ये है जैनम के पापा का बर्थडे का वीडियो। काफ़ी टाइम हो गया मतलब दिसंबर जो है 25 नाताल, उसी दिन उनका बर्थडे आता है। तो काफ़ी टाइम हो गया जो है वीडियो जो मैं सेट सेट तो कब से करके रखा था, लेकिन वॉइस ओवर जो है वो बाकी था।
Santa Claus.
क्योंकि टाइम ही नहीं मिलता मुझे सुबह, शाम, दोपहर को कभी भी टाइम नहीं मिलता। जैनम को अभी पढ़ाने के लिए भी बैठती हूँ तो उसी वजह से जो है टाइम नहीं मिलता मुझे। और यहाँ पे सब फ्रेंड्स आए थे उनके जो पुराने वाले हैं तो उन्होंने सब सजा के रख दिया था उनको। देखो पूरा टोपी और वो सब पहना दिया था। और ये सारे फ्रेंड्स उनके पुराने वाले हैं जो है बचपन के फ्रेंड्स हैं उनके, तो वो सब केक और वो सब लेके आए थे। तो यहाँ पे बर्थडे सेलिब्रेट हो रहा है। और यहाँ पे सबने मिलके साथ में घर पे ही खाना आज इस बार जो है हम सबने घर पे ही जो है पार्टी एंजॉय की थी पूरी तरह से। सब बाहर से ही खाना लेके आए थे हम। जो नॉनवेज खाते हैं उनके लिए नॉनवेज बनवाया था अलग से, और जो वेज खाते हैं उनके लिए जो है पनीर की सब्ज़ी और रुमाल रोटी और वो सब लेके आए थे सब होटल में से। काफ़ी टाइम के बाद जो है सब साथ में मिल के जो है बैठे थे, खाना खा रहे थे, मस्ती कर रहे थे। काफ़ी टाइम हो गया तो काफ़ी अच्छा लगा था हमें, बहुत ही बढ़िया और मज़ा आ गया था।
सुबह में जो है उनके सारे जो हम वहाँ पे रहते थे नारायणपुरा शास्त्री नगर तो उनके फ्रेंड्स आए थे और रात को जो है यहाँ की फ्रेंड्स जो है उनकी तरफ़ से पार्टी थी सब फ्रेंड्स मिलके सब। तो यहाँ पे जो है कोबीज जो रहती है वो है फिर अनियन और चने की दाल मसाले वाली जो है उसका जो है कचुम्बर बना रहे हैं। तो ये ग्लास जो रहता है उससे एकदम शार्प कर रख करके जो है एकदम छोटा छोटा जो है रहता है कचुम्बर वो वाला बनाया था। और वो सब जो तुवेर का ठोठा जो रहता है उसकी सब्ज़ी थी बढ़िया वाली, पूरी ग्रेवी वाली आती है और ब्रेड और छाछ और वो सब कचुम्बर ये वाले जो हम, मैं अभी आपको दिखाऊँगी। तो ये इस तरह की पार्टी हमने की थी। ये फ़र्स्ट टाइम मैंने जो है ये ठोठा बोलते हैं, तुवेरना ठोठा ऐसा गुजराती में बोलते हैं। तो वो वाली पार्टी की थी फ़र्स्ट टाइम। और ये है नेक्स्ट डे का, नेक्स्ट डे जो है मेरी मतलब नेक्स्ट नहीं, काफ़ी नेक्स्ट वीक बोल सकते हो आप। <laughs> तो नेक्स्ट वीक में जो है मेरी मामी और सब आए थे, मामा की लड़की और वो सब आए थे मेरे घर पे छोटी बेबी को लेके फ़र्स्ट टाइम, उसका नाम देवांशी है। और जो है पकोड़े बना रही है मेरी मामी, मेथी की जो भाजी रहती है उसके पकोड़े बना रहे हैं। मुझे जो है इतना अच्छा जो है पकोड़ा नहीं आता बनाना, तो काफ़ी टाइम हो गया था और बहुत इच्छा हुई थी कि पकोड़ा खाया जाए। सर्दियों के मौसम में ना ऐसे गर्म गर्म खाना और तीखा खाना बहुत मस्त लगता है। तो ये है देवांशी, एकदम क्यूट है, <laughs> सिर्फ चार महीने की है। जैनम को जो है काफ़ी संभालना पड़ता है क्योंकि उसको ना इतनी समझ नहीं है कि मैं क्या करता हूँ क्या नहीं, तो उसको जो है ज़्यादा संभालना पड़ता है।
And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as
और यहाँ पे गर्मा गर्म पकोड़े बने जा रहे हैं। मेरे मामी काफ़ी अच्छा जो है पकोड़े और वो सब बनाते हैं, बहुत टेस्टी बनाते हैं खाना, बहुत अच्छा लगता है उनके हाथ का खाना खाना। और वैसे भी काफ़ी टाइम हो गया था उनके घर पे भी हम नहीं गए थे और टाइम ही नहीं मिलता, वो यहीं पे ही रहते हैं, लेकिन जो है इतना टाइम ही नहीं मिलता कि हम जा पाए। और तो काफ़ी टाइम के बाद ये सब हम साथ में मिले हैं।
और जो है यहाँ पे जो है फ़र्स्ट टाइम जो है आपके घर पे छोटा बेबी आता है तो इस तरह का जो है रिवाज जो है करना पड़ता है बेबी के सिर में जो है ऑयल, कोई भी ऑयल जो है दिवेल जो रहता है वो या फिर कोपरेल, कोई भी ऑयल जो है आपको लगाना पड़ता है। नहीं तो ऐसा बोला जाता है कि आपके घर में बहुत सारे चूहे आएँगे। <laughs> तो इस तरह का रिवाज है ये और कुछ नहीं। तो बस ये लोग अभी जा रहे हैं और ये है नेक्स्ट डे का है ये वीडियो। तो काफ़ी हफ़्ते का, दिनों का वीडियोस जो है मैंने एक ही वीडियो में डाल दिया है, एक ही व्लॉग में।
क्या कर रहे हो तुम ये सब?
तो मैं तो नहाने जा रहा हूँ।
और एक एक जो है मैसी वैसी वाला ब्लॉग बना है इस टाइम
नहाने जा रहा है तो ये सब क्या किया?
मैं तो ये सब कपड़े बन
पे। तो बर्थडे का और वो इस तरह का जो है एक सिमिलर जो है वीडियोस नहीं बना पाई मैं,
ये सब नहाने जा रहा हूँ मैं।
नहाने जा रहा है तो कपड़े इतने सारे क्यों निकाल दिए?
क्योंकि मूड उस टाइम जो है ना मेरा कुछ अच्छा नहीं था बर्थडे पे उनके,
इतने सारे तो निकल पड़ेंगे।
क्यों निकालने पड़ेंगे?
और इतना इतना मज़ा नहीं आया।
इतने सारे तो निकालने पड़ेंगे कपड़ा।
तो बस सब सारे इकट्ठे करके आपको अभी वीडियो
और ये टॉयज क्यों निकाल दिए सारे तूने?
सारे तो सारे निकालने पड़ेगा।
दिखा रही हूँ मैं। और यहाँ पे जैनम की कुछ अलग ही मस्ती चढ़ चढ़ रही है।
वो पीछे लाइट किसमें हो रही है देखो।
देखो पूरे सारे बास्केट में से कपड़े निकाल के जो उसको पहनना है वो निकालेगा और बाद में जो है बस ऐसा कि ऐसा ही रहने देगा वो।
वो थैली के नीचे देखो। वो बड़ी वाली थैली हाँ। हाँ वो देखो।
लाइन पड़ेगी।
पूरा सब मुझे ही ठीक करना पड़ता है, ये देखो।
तो यहाँ पे करते करते ना फिर जो है मैं ये सब करने के लिए आ गई। ये देखो पूरा बास्केट जो है, पूरा रूम उसने जो है फैला के रख दिया है। सब ठीक करना पड़ेगा मुझे, सब। और एक बज गई देखो घड़ी में, एक बजे हुए हैं और ये सब करना मुझे अभी झाड़ू पोछा लगाने हैं, सब कुछ बाकी है मेरा। देखो कितना टेंशन बढ़ा देता है मेरा।
मम्मी आने को अरे बारी है। करे ए मम्मी करना बड़ी को गाड़ी
ऊपर से माइक में
तो आज टाइम मिला है तो लगे हाथ जो है उसका बास्केट अच्छे से साफ़ करके भर देती हूँ। तो ये बास्केट जो है मेरे मम्मी पापा लेके आए थे जब वो एक दो महीने का था, तब उसके कपड़े जो है कहाँ पे रखे कहाँ पे नहीं, तो वहाँ से ही हम बिलीमोरा से लिए थे। तो आज भी चल रहा है ये साढ़े चार साल का हो गया, फिर भी ये बास्केट में उसके जो रेगुलर कपड़े हैं, जैसे कि टुवाल, फिर जो है उसका रुमाल, छोटा वाला रुमाल या फिर बड़ा वाला टुवाल, वो सब मैं इसी के अंदर रखती हूँ। फिर कहीं पे फटाक से जाना हो तो वो वाले थोड़े बहुत कपड़े मैं इसके अंदर एक दो जोड़ी रखती हूँ, ताकि पूरी अलमारी जो है वो जो है खोलनी ना पड़े, उसमें से सब निकालना ना पड़े। तो उसी वजह से मैं इसके अंदर भी उसके एक स्वेटर जो रहता है हल्का फुल्का वो रखती हूँ, फिर एक दो सॉक्स रखती हूँ उसके और एक टोपी भी रखती हूँ छोटी वाली, ताकि बुखार आए और वो हो, वो सब हो तो भी उसको चले।
तो पूरा बास्केट जो है अच्छी तरह से रख दिया है मैंने। इस तरह जो है टी शर्ट सारी रखी है जो रेगुलर पहनते हैं। फिर बाहर जाने के लिए अचानक जो है मार्केट या फिर मॉल में जाते हैं हम, तो उस टाइम पहनने वाली जो है थोड़ी सी नीचे रखी है और रेगुलर जो हो हर रोज़ पहनी जाती है वो थोड़ी ऊपर रखी है। लंबी स्लीव वाली, शॉर्ट स्लीव वाली इस तरह से रखी है। यहाँ पे बाहर जाते हैं तो दूध वो अभी भी पीता है बॉटल में, तो उसका कवर यहाँ पे रखी, रख दिया है। उसका टुवाल रखा है, ये छोटा वाला टुवाल है। जब भी हम बाहर घूमने जाते हैं या फिर गाँव जाती हूँ मैं, तो ये वाला टुवाल उसका छोटा वाला लेके जाती हूँ, तो वो रख दिया है। यहाँ पे जो है पैंट्स और जो है जो उसकी लहंगियाँ हैं ना, वो यहाँ पे रख दी है। और अभी ठंडी का मौसम है तो पैंट से ज़्यादातर ऊपर ही रखती हूँ जीन्स के। और दो तीन एक्स्ट्रा वाले जो है स्वेटर्स निकाल के रख दिए हैं मैंने उसके लिए। सॉक्स और वो सब तो मैं ये वाली टिपोई है इसके अंदर ही रखती हूँ ताकि जल्दी से जो है उसके हाथ में भी आ जाए। और ये पूरा बास्केट जो है वो बिखरे ना। तो ये वाला जो है स्वेटर मेरे छोटे भाई ने वहाँ से भेजा था कनाडा से, तो काफ़ी बड़ा था। तो अभी जो है उसको अभी अभी इस साल से उसको परफेक्ट जो है आ, आ रहा है। अभी पहनाना पहनाया नहीं है, लेकिन पिछले साल भी जो है उत्तरायण के दिन ही उसको पहनाया था, तो बड़ा था, तो अभी तो उसको नाप नाप आ जाएगा। तो वो काफ़ी अच्छा है, गर्म है ये स्वेटर। तो ये वाला और ये एक जैकेट जो है ये वाला जो है शॉर्ट्स सारे हैं, जीन्स के ही है सारे, लेकिन अभी ठंडी में तो पहनाए नहीं जाएंगे। तो वो वाले शॉर्ट्स जो है जीन्स के और कुछ जो है कापड़ के बेस पे है, तो ये वाले मैंने उसमें से निकाल दिए, क्योंकि अभी जो है दो महीना तो वो हम उसको पहनाएंगे ही नहीं और बिखेरता जा रहा था वो पूरा। तो ये मैंने जो है बहुत सारे हैं उसके शॉर्ट्स, तो गर्मियों में जो है चलेगा ये। और तो मैंने निकाल के रख दिया है और रख दूँगी अभी यहाँ पे ऊपर।
तिजोरी में भी ये कपाट है, इसके अंदर भी जो है बिल्कुल भी जगह नहीं है। तो ये एक बड़े वाली ऐसी बैग <laughs> लूँगी और उसके अंदर जो है भर के डायरेक्ट ऊपर उसको जो है पहुँचा दूँगी। तो ये एक्स्ट्रा जो है वो सब निकाल दिए हैं मैंने। तो काफ़ी सारी जगह जो है बची हुई है अभी देखो, आप देख सकते हो। तो ये दोनों स्वेटर्स जो है इसके अंदर आ जाएँगे। अभी अभी एक स्वेटर जो है उसने पहना है और एक उसका जैकेट जो है बड़ा वाला और जो है टोपियाँ वो और रुमाल और वो सब जो है मैं टिपोई में ही रखती हूँ। टोपी जो है वो ज़्यादातर नहीं पहनता है। तो मैं जो है ऐसे ही जैकेट जो रहते हैं, ये इस, इसके साथ ही आती है। वो वाली ही जो है ज़्यादातर लेने की पसंद करती हूँ। तो ऐसे वाले जो है दो जैकेट है उसके पास तो अल्टरनेट अल्टरनेट पहनाती रहती हूँ। और ऐसे ना मेरा भाई दो, उसने दो स्वेटर्स, एक तो एक हैवी ये भेजा था और दूसरा है ट्विस्ट स्वेट जो अभी उसने पहना है, उस तरह का भेजा था उसने। तो वो जो है बहुत काम में आ रहा है मेरा। और अभी जो है ये सब तो ये पूरा जो है अभी मुझे ठीक करना है, ये देखो, ये सब जो है ठीक करना है। आज तो पूरा दिन मेरा इसी कमरे में जाएगा, शायद ऐसा ही लग रहा है मुझे। ये देखो, अभी झाड़ू सब सब जगह पे झाड़ू लगाना बाकी है, सब सब कुछ ठीक करना है। वो वाली जगह तो वैसे की वैसे ही रहेगी, क्योंकि वो रेगुलर पहनने वाले कपड़े हैं तो वो तो अभी मैं है ही नहीं जगह तो रखूँगी कहाँ पे, उस पर ही रखूँगी। यहाँ से थोड़ा बहुत सामान जो है यहाँ पे टेबल रख दूँगी तो उसके ऊपर चला जाएगा, ये सब भी वहाँ पे ही चला जाएगा।
हालाँकि अभी तो सर्दियों का ही मौसम है, इसलिए जो है सारे स्वेटर्स और वो सब जो है उसके बाहर निकल गए हैं। कहीं पे जाना हो, वो गंदा भी बहुत करता है, लड़का है ना मतलब छोटा तो बहुत कपड़े गंदा करता है। तो एक्स्ट्रा वाले जो है ये शॉर्ट्स जो है उसके, वो सब मैं एक थैली में रख के ऊपर रख दूँगी। और जो उसकी स्पेस बची है जो बास्केट में तो उसके जो स्वेटर्स जो नए वाले निकाले, पुराने वाले दो तीन जो है रेगुलर घर में पहनने के, वो सारे जो है इसके अंदर अभी बास्केट में रख दिए हैं ताकि जगह जो अच्छी मिल जाए मुझे। तो बस ऐसा ही मैं करती रहती हूँ। और इसी तरह से जो है बास्केट और वो मेरा चलता रहता है क्योंकि अभी हमने पूरा जो है फर्नीचर नहीं बनाया है तो इसी तरह से मुझे मैनेज करना पड़ता है सब। ये देखो, ये दूसरा वाला उसका जैकेट जो है मैं दरवाजे के पीछे एक हमने लगाया है हैंकर टाइप का तो उसके ऊपर लगाऊँगी और रेगुलर उसको पहनने के लिए। और वो ये सारे उसके जो खिलौने हैं, फिर नए वाले जूते हैं और वो सब ये यहाँ पे रख देती हूँ मैं ताकि अच्छे से मिल जाए।
इसी तरह पूरा दिन पता नहीं कहाँ पे चला जाता है, ये नहीं पता चलता। और जो है सर्दियों के मौसम में तो दिन भी छोटा रहता है तो यही छोटा मोटा काम जो है करते हैं तो उसमें ही जो है दिन चला जाता है। और घर की साफ़ सफ़ाई में ही जो है पूरा दिन चला जाता है। फिर थोड़ी देर हम आराम करते हैं और आजू बाजू में बातचीत करते हैं थोड़ी तो उसी में टाइम चला जाता है अच्छी तरह से।
यहाँ से सब क्लीन हो गया है, झाड़ू यहाँ से लगा दिया। तो ये सारे कपड़े जो है सिलाई करने के लिए थोड़े देने हैं मुझे तो इसी वजह से टेबल के ऊपर ही रख दिया है। यहाँ पे थोड़ा सा है कॉर्नर भरा हुआ, लेकिन चलेगा अभी कोई बात नहीं। और ये सब जो है अच्छे से ठीक हो गया है। अभी जाना है मुझे झाड़ू लगाने सब जगह पे। तो ये देखो यहाँ पे भी सब कुछ ठीक करना है, ये वाला बेड भी। और ये देखो जैनम जैनम के सारे कारस्तान है ये देखो। इसको लिखने के लिए बोलते हैं ना तो वो नोटबुक में नहीं लिखता और कहीं पे भी लिख देता है। तो यहाँ पे उसने डॉक्टर सेट निकाला है उसका। काफ़ी टाइम के बाद जो है मैंने दिखाया उसको, तभी लेके वो खेल रहा है अच्छे से। और ये सब भी जो है मुझे ठीक करना है। और यहाँ पे तो बस ऐसा ही है। यहाँ पे बर्तन धो दिए हैं मैंने। प्लेटफॉर्म क्लीन करना है तो वो भी हो जाएगा। अभी तक ये जो है भरा नहीं है। और कितने बजे है देखते हैं हम। तो वन फोर्टी फोर होने वाले हैं अभी और पौने दो बजने वाले हैं। है ना जैनब?
हाँ।
हाँ क्या कर रहे हो? साइकिल चला रहा है?
हाँ।
कहाँ से लेके आया भाई साइकिल तो? किसमें से निकली साइकिल?
इसमें
इसमें से? इसमें क्या आया था?
इसमें जाकर नहीं आता।
इसके अंदर क्या आया था?
इसमें इसमें जब होती।
क्या? कुछ भी बोल रहा है पागल। जेम्स आई की नहीं आई थी इसके अंदर?
जब आती थी नहीं आती।
जेम्स आई थी ना उसके अंदर?
हाँ।
हाँ तो वो बोलना।
उन दिन तो जम आई थी।
हाँ।
तो दादा को दिया।
खा लिया?
हाँ।
ओके।
तो बिजली लानी पड़ेगी।
ओहो, अभी दूसरी लानी पड़ेगी?
दूल्ही लानी पड़ेगी जब।
दुल्ली?
हाँ?
दुल्ली लानी पड़ेगी?
बिजली लानी पड़ेगी। बिजली लानी पड़ेगी।
ओके, जेम्स लानी पड़ेगी। और ये क्या कर रहे हो डॉक्टर सेट से? किसको इंजेक्शन लगा रहे थे अभी?
लोग कभी बताते वो तो
बताता है तू मुझे?
हाँ तो तो।
नहीं नहीं नहीं, मुझे नहीं मुझे नहीं नहीं नहीं, मुझे डर लगता है।
जी जाइए।
नहीं नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए। आ!
मुझे जाइए।
नहीं चाहिए। देखो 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 देखो, पढ़ाई तो हो नहीं पा रही और डॉक्टर बनने जा रहे हैं। ये डॉक्टर की साइकिल है क्या?
हाँ।
अरे इतनी साइकिल में डॉक्टर कहाँ जा पाएगा?
डॉक्टर बाबा जाएगा।
फरवा जाए।
आहा।
<laughs> घूमने जाएगा।
डॉक्टर घूमने जाएगा।
झूमने नहीं, घूमने।
मम्मी डॉक्टर घूमने जाएगा।
डॉक्टर घूमने जाएगा तो फिर इंजेक्शन किसको मारेगा? सुई किसको लगाएगा वो?
ये लगूँगा।
तू लगाएगा? सुई तू लगाएगा और डॉक्टर घूमने जाएगा।
हाँ। हाँ।
ये अच्छा है हाँ। तो अभी मैं जा रही हूँ झाड़ू लगाने, पोछा करने। मैं झाड़ू लगाने जा रही हूँ।
झाड़ू लगाने।